हेलो दोस्तों आपका स्वागत एक न्याए वीडियो में आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ Samsung Galaxy M34 5G में किस तरह से call waiting का option on कर सकते हो या बन कर सकते हैं दोस्तों मैं हूरो जैस्वाल आप देखे हो technical RGM आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ call waiting किस तरह से आप अपने मोबाइल में चालू कर सकते हो फिलाल मैं Samsung Galaxy में आपको बताने वाला हूँ call waiting चालू करना है तो इसके लिए आपको यह mobile के setting में नहीं आना पड़ेगा इसके लिए आपको डायलर पटन जहां से आप नंबर डाल करते हो उस पर आपको simply एक बड़ क्लिक करना होगा क्लिक करने कबाद ऊपर आप देख रहें थ्री डॉट दिखा देरा तो थ्री डॉट पर एक बड़ क्लिक करेंगे क्लिक करेंगे तो इसमें आपको ऑपसें मिलेगा setting का तीश सेटिंग में आपको आजाना है चलिए मैंने setting में आ गया setting में आ जाने कबाद आपको slide करते हुए नीचे आना है नीचे आएंगे तो यहां पर मिलेगा supplementary service तो आपको इस पर क्लिक कर देना होगा क्लिक करेंगे जैसे क्लिक करेंगे तो sim number one और sim number two अगर आपके mobile में A की sim में one या two जो इसमें भी है तो इसको चालू कर लिजे अगर दोनों में हैं तो आप दोनों call waiting का symbol दिख रहा है दोनों आप on कर लिजे अगर आप चाहते कि आपके में call waiting जो आता है बार बार रिष्टप करता है वो नहीं दिखाई दे आपको simply दोनों को बन कर लेना होगा तो फिर आपके mobile पर कोई भी अगर call करता है अगर आप कहीं बात कर रहे हो अगर कोई call करता है तो आपके पर नहीं सो करेगा तो इस तरह स दोस्तों आप अपने mobile में call waiting setting कर सकते हो तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताईए वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए मिलते आपको next वीडियो में